आज की इस वीडियो में सीखेंगे keep के सभी प्रयोग जो spoken english में काफी महत्वपूर्ण है। आज की इस वीडियो में इन सभी शब्दों का प्रयोग सीखेंगे, कैसे प्रयोग किया जाता है, क्या इसका स्ट्रक्चर होता है, कैसे सेंटेंस बनता है। तो सबसे पहले use of keep an eye, इसका मतलब हो जाएगा नजर रखना। नजर रखना मतलब keep an eye. सेंटेंस है अपने भाषा पर ध्यान रखो, keep an eye on your language. Keep an eye नजर रखो, ऑन योर लैंग्वेज अपने भाषा पर। रवि उस पर नजर रख रहा है। Ravi is keeping an eye on him. On him मतलब उस पर। तुम्हें अपने नौकर पर नजर रखना चाहिए। You should keep an eye on your servant. You should keep an eye on your servant. अपने नौकर पर ध्यान रखना चाहिए। Keep away, keep away का मतलब हो जाएगा दूर रखना। दूर रखना मतलब keep away. अपने बच्चों को मोबाइल से दूर रखो। Keep your children away from mobile. Keep your children away from mobile. अपने बच्चे को मोबाइल से दूर रखो। वो बच्चे को गलत लड़के से दूर रखता है, तो he keeps children away from bad boys. He keeps children away from bad boys. वो अपने बच्चे को गलत लड़के से दूर रखता है। तुम्हें दूर, तुम्हें दूध बिल्ली से दूर रखना चाहिए। तुम्हें दूध बिल्ली से दूर रखना चाहिए। You should keep milk away from cat. From cat मतलब बिल्ली से। Keep mum, keep mum का मतलब होता है चुप रहना। जैसे बोलते हैं आप साइलेंट, मतलब keep mum बोलेंगे। मैंने तुम्हें चुप रहने को कहा। I said to you to keep mum. I said to you to keep mum. मैंने तुम्हें चुप रहने को कहा। तुम्हें उस जगह चुप रहना चाहिए। You should keep mum on that place. You should keep mum on that place. तुम्हें उस जगह चुप रहना चाहिए। मैं चुप रहने की कोशिश करता हूँ। I try to keep mum. I try to keep mum. मैं चुप रहने की कोशिश करता हूँ। Keep in touch, इसे शॉर्ट में कीट भी बोलते हैं और speaking में आप यूज भी कर लेते हैं, ज्यादातर आप चैटिंग में यूज करते हैं। कीट मतलब keep in touch, इसका मतलब हो जाएगा संपर्क में रहना। संपर्क में रहना मतलब keep in touch. तुम्हें डॉक्टर के संपर्क में रहना चाहिए। You should keep in touch with the doctor. हम लोगों को शिक्षक के संपर्क में रहना चाहिए। We should keep in touch with the teacher.
रवि रमेश के संपर्क में रहता है। रवि अब यहाँ पर रह, रहता है रहता है तो यहाँ पर हम शुड का प्रयोग नहीं करेंगे, यहाँ पर कीप्स हो जाएगा। Ravi keeps in touch with Ramesh. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Ravi keeps in touch with Ramesh, Suresh, कुछ भी हम यहाँ पर बोल सकते हैं। संपर्क में रहना मतलब keep in touch का प्रयोग करेंगे। Keep on, keep on का मतलब हो जाएगा जारी रखना, जैसे कि तुम्हें अपने पढ़ाई को जारी रखना चाहिए। You should keep on your studies, you should keep on your studies, तुम्हें अपने पढ़ाई को जारी रखना चाहिए। मैंने अपने काम को जारी रखा, I kept on my work, I kept on my work, मैंने अपने काम को जारी रखा। रमेश ने बोलना जारी रखा, Ramesh kept on speaking, Ramesh kept on speaking, Ramesh ने बोलना जारी रखा। Keep off, keep off का मतलब हो जाएगा दूर रहना, दूर रहना मतलब keep off. जैसे तुम्हें शराब से दूर रहना चाहिए, you should keep off from wine, from wine मतलब शराब से। मैं गलत लोगों से दूर रहता हूँ, I keep off from bad people, I keep off from bad people, मैं गलत लोगों से दूर रहता हूँ। वे लोग नशे से दूर रहते हैं, they keep off from smoking, they keep off from smoking, वे लोग नशे से दूर रहते हैं। Keep in mind, keep in mind का मतलब होता है ध्यान में रखना, ध्यान में रखना मतलब keep in mind, इस बातों को ध्यान में रखना, keep this word in mind. अपनी गलतियों को ध्यान में रखो, keep your mistakes in mind, keep your mistakes in mind. Keep in mind जो वर्ड है, इन माइंड को हम सेंटेंस के लास्ट में लिखेंगे और keep के बाद हम उस वर्ड को लिखेंगे जिस बातों को, जिस चीजों को हम रखने की बातें कर रहे हैं। मैं अपने वादा को ध्यान में रखता हूं, तो सेंटेंस बनेगा I keep my promise in mind, I keep my promise in mind, मैं अपने वादा को ध्यान में रखता हूं। तो ऐसे वाक्य हम आसानी से बना सकते हैं जहां पर बोलते हैं ध्यान में रखना मतलब keep in mind. Keep secret, keep secret का मतलब हो जाएगा गुप्त रखना, गुप्त रखना मतलब keep secret. तुम्हें इस बातों को गुप्त रखना चाहिए, you should keep secret this word, you should keep secret this word, तुम्हें इस बातों को गुप्त रखना चाहिए। हम लोगों को इसे गुप्त रखना चाहिए, we should keep it secret, we should keep it secret, हम लोगों को इसे गुप्त रखना चाहिए।
Keep distance, keep distance का मतलब होता है दूरी बनाए रखना। दूरी बनाए रखना मतलब keep distance का यूज करते हैं। हम लोगों को दूरी बनाए रखना चाहिए। We should keep distance, we should keep distance, हम लोगों को दूरी बनाए रखना चाहिए। मैं उससे दूरी बनाए रखता हूँ। I keep distance from him, I keep distance from him, मैं उससे दूरी बनाए रखता हूँ। रवि शराब से दूरी बनाए रखता है। Ravi keeps distance from wine, Ravi keeps distance from wine, Ravi शराब से दूरी बनाए रखता है। अगला वर्ड है can keep और इसका मतलब होता है रह सकता है। रह सकता है मतलब can keep का प्रयोग करते हैं। वो बोलता रह सकता है, he can keep speaking. Ramesh किताब पढ़ता रह सकता है, Ramesh can keep reading the book. तो जब भी आप यूज करते हैं keep तो उसके बाद जो वर्ब आता है वो जेरंड में आता है, मतलब v4 में आता है। प्रिया खाना पकाती रह सकती है, Priya can keep cooking food, Priya can keep cooking food, Priya खाना पकाती रह सकती है। रवि लिखता रह सकता है, Ravi can keep writing, Ravi can keep writing, Ravi लिखता रह सकता है। तो ऐसे ही वाक्य हम कई सारे बना सकते हैं जहां पर प्रयोग करते हैं can keep मतलब रह सकता है। To keep house, to keep house का मतलब होता है घर चलाना। जैसे कि लॉकडाउन में घर चलाना काफी मुश्किल था, तो to keep house in lockdown was so difficult. To keep house घर चलाना, इन लॉकडाउन लॉकडाउन में was so was so difficult बहुत मुश्किल था, काफी मुश्किल था। सो डिफिकल्ट मतलब बहुत या काफी मुश्किल था। मजदूर के लिए घर चलाना मुश्किल होता है। To keep house for the labour is difficult. तो ऐसे वाक्य कई सारे बना सकते हैं जहां पर प्रयोग करते हैं घर चलाना मतलब to keep house. Keep eyes open इसका मतलब होता है सतर्क रहना, मतलब अलर्ट रहना। जैसे तुम्हें सतर्क रहना चाहिए, you should keep eyes open. Ravi को चोर से सतर्क रहना चाहिए, Ravi should keep eyes open from thief. Aman को अवश्य सतर्क रहना चाहिए, Aman must keep eyes open, Aman must keep eyes open, Aman को अवश्य सतर्क रहना चाहिए। Kept on, kept on का मतलब होता है जारी रखा, कोई काम करना जारी रखा। जैसे कि मैंने पढ़ना जारी रखा, I kept on reading. Ravi ने पेड़ काटना जारी रखा, Ravi kept on cutting the tree.
प्रिया अंग्रेजी बोलना जारी रखी, Priya kept on speaking English. कोई काम करना जारी रखा, वहां पर kept on का प्रयोग करेंगे और इसके बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म आएगा, जैसे keep प्लस v4, इसका मतलब हो जाएगा करता रहता है, कोई काम करता रहता है मतलब keep प्लस v4 लगाएंगे। जैसे कि वो बोलता रहता है, he keeps speaking, he keeps speaking, वो बोलता रहता है, यहाँ पर ये कीप्स हो जाएगा। वे लोग खेलते रहते हैं, they keep playing, वे लोग खेलते रहते हैं, they keep playing. हम लोग काम करते रहते हैं, we keep working. Ravi अंग्रेजी बोलता रहता है, रवि keep speaking English. जहां पर मैंने keep का यूज किया है, इसके साथ ऑप्शनल है ऑन, जो कि हम ऑन प्रयोग करें फिर भी ठीक है, नहीं करें फिर भी ठीक है। जैसे ही कीप्स ऑन speaking, वो बोलता रहता है। They keep on playing, वे लोग खेलते रहते हैं। We keep on working, हम लोग काम करते रहते हैं। Ravi keep on speaking English, Ravi अंग्रेजी बोलता रहता है। तो ऑन भी प्रयोग कर सकते हैं और ऑन, ऑन प्रयोग नहीं भी कर सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करेगा। So guys, thanks for watching, that's all for today.